एक बार एक राजा शाम को अपने राज्जी में घूमने निकला पूरे राज्जी में सब कुछ देखता जा रहा था तबी उसने देखा कि सडक किनारे माटी में एक फकीर बेठा है और मिटी को हाथ में लेकर के एक बालक की भाती बच्चे की तरह उस माटी से खेल रहा है राजा ने देखा और राजा के मन में आया कि शायद ये फकीर के पास रहने के लिए घर, खाने के लिए भोजन, पहनने के लिए कपड़ों की कमी है तो क्यों ना एक राजा होने के नाते मैं इसकी थोड़ी मदद करूं पर वो ये नहीं जानता था कि फकीरों की संतों की मस्ती अलग होती है राजा गया संत से निवेदन किया कि महराज आप मेरे राज में चलो और मेरे महल में रहो मैं आपके लिए पूरी विवस्ता कर दूगा फकीर मुस्कुराए और राजा से कहा कि ठीक है अगर तुम मुझे अपने साथ ले जाना चाहते हो तो मेरी चार शर्तों को तुमको मानना पड़ेगा अगर वो शर्त तुमें मन्जूर है तुमें साथ चलूँगा राजा ने कहा कहिए आपकी कौन सी शर्ते है फकीर ने कहा मेरी पहली शर्त मैं खूब सोऊंगा लेकिन तुम नहीं सोगे राजा बड़ा शर्चकित हुआ फिर कहा कि चलो कोई नहीं आप शर्तें आगे बताईए फकीर ने कहा मेरी दूसरी शर्थ है कि मैं खूब खाऊंगा पर तुम नहीं खाऊगे और मेरी तीसरी शर्थ है मैं अच्छे अच्छे वस्तर पहनूंगा पर तुम नहीं पहनोगे और मेरी चोथी सबसे महतुपून शर्त है कि 24 घंटे तुम मेरे पास रहोगे और मुझे छोड़ करके कहीं नहीं जाओगे अब राजा ये सुनकर के हसने भी लगा और गुसा भी आया ये कैसी शर्त है अरे मैं 24 घंटे आपके साथ रहूँगा आपका ध्यान रखूँगा तो फिर राज्य को कौन सम्हा लेगा और वैसे भी आप खाओ आप पहने और मैं कुछ भी ना करू ऐसे कैसे हो सकता है तो फकीर ने मुस्कुराती हुए कहा ये चारो शर्त तुम नहीं कर सकते मैं तुम्हारे साथ नहीं चल सकता क्यूँ कि dug एक राज के बाद्शा हो और तुम मुझे ये देने के लिए त्यार नहीं हो पर तुम जानते हो मेरा बाद्शाह यानी मेरा भगवान ये सब शर्ते मनजूर करता है वो खुद नहीं खाता पर मुझे खिलाता है वो खुद कभी नहीं सोता पर मुझे सुलाता है और सबसे बड़ी बात 24 गंटे हर क्षण, हर स्वास में वो मेरे साथ रहता है वो भगवान मुझसे कभी दूर नहीं जाता तो जब मेरे पास इतना बड़ा बादशाह है तो मैं तेरे साथ चल करके क्या करूँ राजा शर्मिंदा हो गया सच मुच यकीन मानिए इस दुनिया में अगर सबसे बड़ा कोई बादशाह और आपका सबसे बड़ा कोई हितेशी है तो वो एक मात्र आपके भगवान है हर रोज सुबह उठकर के उन्हें धन्यवाद दीजे कि वो आपको खिलाते हैं सुलाते हैं आपके साथ हर्षन रहते हैं और एहसास करते रहें कि भगवान हमेशा आपके साथ मौजूद है जैशीरादे